हेलो एव्रीवन वेल्कम बेक टू मैं हूं निकिता और आज हम बना रहे निन्वा की सब्जी मतलब स्पोंज गाट की तो चलिए देखते इसे कैसे बनाने तो हमने निन्वा की सब्जी बनाने के लिए हमने 600 ग्राम निन्वा ले लिया और इसे हम हम इसे चाटू से इसे स्क्रैच कर लेंगे जैसे आलू छिलते हैं वैसे निन्वा छिल लेंगे तो मैंने अच्छे से सारे निन्वा छिल ली है अब इससे मैं कट कर लूँगी तो कट करने के लिए हम इसे बीच से ऐसे कट कर लेंगे फिर इसे ऐसे दो टुकुड़े में ऐसे हम छोटा छोटा ऐसे हम सारा कट कर लेंगे हमने इसे अठे से कट कर लिया है अब इसके साथ में हम चार बड़े प्याज ले लिए और हरी मिल्ट्री लहसर और कड़ी पत्ता तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं तो हमने पैन ले लिया है अब इसमें दाल लेंगे तेल अब इसे गराम होने देंगे और अब इसमें हम डाल लेंगे जीरा तो हमने एक छोटी चमाच जीरा ले लिया और अब इसमें हम डाल लेंगे लैसन अब इसमें डाल लेंगे मिर्ची अब भून कर इसमें हम डाल लेंगे तड़ी पत्ता यह हो जाने के बाद इसमें हम डाल लेंगे प्यास तो अब इसे हम सब तब पकाएंगे जब तक की लाइट ब्राउन ना हो जाए हमारा त्यास हलका लाइट ब्राउन हो चुक है विसमें डाल लेंगे निवा इसे चला कर जब इसमें हम डाल लेंगे नमक और इसमें ज़्यादा नमक क्योंकि यह सब्जी बहुत जल्दी गल जाती है इसे मिक्स करके हम 4-5 मेट के लिए धब देंगे हमारे सब्जी को 4-5 मेट हो चुके और आप देख सकते हैं यह पानी छोड़ चुका है यह सब्जी अपने आप पानी रिलिस करका है अब इसम डाल लेंगे मसाले अब इसे चेज़े अधा चमच घरम मसाला इसे डालके अच्छे से मिला लेंगे अच्छे से सारे मसाले मिला लिए अब इसे 6-7 मेट के लिए ड़के पका लेंगे मेडियम फ्लेम पर हम अपनी सब्जी को देख लेते हैं तो आप देख सकते हैं यह अपने आप पानी छोड़ रहा है तो आप अगर चावा से खाना चाहा रहें तो आप रस्टे की थीकने से इतना रख सकते हैं और अगर रोटी से खा रहें तो रस्टे को और था सुखा कर लेजें तो मैं था रस्टे को और सुखा कर रहे हूं तो इससे थोटा है और पका लेते हैं बिना ढ़के हमारे सब्जी अच्छे से बन के त्यार का थी कि आसे इसे हमbut कर लेते हैं तो आप दी अपने रख ट्राइब कीजिए अब हम मिलेंगे next वीडियो में तब तक कि लिए वाइ ट।